जय हिंद साथियों, मैं आनंद चौहान आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Teaching with Anand Chauhan में। उम्मीद करते हैं भाई आप सभी लोग बढ़िया होंगे, ज़बरदस्त होंगे। और दोस्तों आप लोगों की जो क्लास है रीजनिंग की, आज एक नया चैप्टर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जिसका नाम है दोस्तों syllogism, यानी कि इसको हम दोस्तों बोलते हैं हिंदी में न्याय संगतता। क्या बोलते हैं मेरे दोस्त आप कहोगे सर न्याय संगतता। तो ये syllogism चैप्टर है दोस्तों, आप लोगों की रिक्वायरमेंट थी भाई, एक भाई ने कमेंट भी कहा था कि सर syllogism वाला जो चैप्टर है वो मुझे समझ में नहीं आता है, तो आप उस क्लास को करा दो। तो भाई मैंने आपको बात बताया भी था कि मैं आपको जितने भी चैप्टर्स इस बुक के करा रहा हूँ वो सारे चैप्टर वाइज और वो क्रम से करा रहा हूँ। जैसे जैसे बुक्स के इंडेक्स में दोस्तों क्वेश्चन आपके जो चैप्टर्स दिए हैं उनको दोस्तों एक सीरियल वाइज लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो आज ये दोस्तों एक हमारा नया चैप्टर है और इसका नाम है दोस्तों syllogism. तो syllogism चैप्टर यानी कि न्याय संहिता वाला जो चैप्टर है आज हम स्टार्ट करेंगे। और इस चैप्टर की यदि हम बात करें तो इस चैप्टर में आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है टोटल आपके इस बुक में दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चंस दिए गए हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन इस बुक में आपके दिए गए हैं, जिसमें से हम आप लोगों के लिए टोटल जो क्वेश्चन है आज इसके पार्ट वन में हम क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पचास तक के क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ी सी क्लास लंबी चलेगी, लेकिन हमने इस, इस क्लास में आपके टोटल पचास क्वेश्चंस रखे हैं और बाकी के जो शेष पचास क्वेश्चंस होंगे वो हम इसके नेक्स्ट क्लास में कवर कर लेंगे, ठीक है भाई। तो चलिएगा दोस्तों हम अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। और जो लोग क्लास में नहीं आ पाए तो भाई उनसे निवेदन है कि क्लास को अपने दोस्तों के साथ में, फ्रेंड के साथ में शेयर कर दो। क्लास का समय दस बजे है, दस बजे हमारी क्लास स्टार्ट होती है। हालांकि एक दो दिन क्लास नहीं हो पाई थी, लगभग दो दिन, क्योंकि भाई दो दिन क्लास ना हो पाने का मेन कारण था क्योंकि मैं आपको बता दूं कि मैं आप, आप सभी जानते हो कि चारों क्लासों मैं ही अटेंड कर रहा हूं, तो भाई एक साथ चारों क्लासों को लेना, अपलोड करना भाई एक बंदे के हाथ में पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन फिर भी देखो मैं मैनेज कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो आप खुद समझ सकते हो कि कितना स्ट्रगल मैं कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि भाई चार वीडियो यानी कि चार क्लासें अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लेना एक टीचर के लिए अपने आप में एक चैलेंज बात होती है। तो भाई फिर भी मैं आपको दो से तीन क्लासें पर डे दे भी रहा हूँ। तो इससे क्या है कि वैसे आप लोगों की रिक्वायरमेंट थी कि सर मैथ की क्लास डेली लाओ, तो भाई मैथ की क्लास तो रेगुलर आपकी आ रही है, हो सकता है कि एक आध दो दिन ना आए, लेकिन वैसे रेगुलर ही है। हिंदी की क्लास, जीके की क्लास, फिर रीजनिंग की क्लास, तो है ना, तो सभी सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन भाई कोई दिक्कत नहीं, मैं सारे सब्जेक्ट्स को मैनेज करके चलूँगा। तो चलिएगा दोस्तों भाई सातवां चैप्टर आपके सामने आ गया, अभी सोलहवां चैप्टर है दोस्तों ये हमारा। अभी हम चैप्टर की यदि बात करें तो दोस्तों ये चैप्टर नंबर सोलह है और अभी तक हमारे पंद्रह चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। और जिन लोगों ने भाई पंद्रहवां चैप्टर हमारे अभी तक पंद्रह चैप्टर की क्लासें नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सारी वीडियो को देख सकते हो। भाई इस चैप्टर को दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताना चाहता हूं जो आपको पता होना चाहिए इस चैप्टर से रिलेटेड।
कि इस चैप्टर में दोस्तों न्याय संहिता में जैसे आपके क्वेश्चंस अभी आएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ से आपको जो कुछ का संबंध पूछा जाएगा, जैसे आपसे बोला जाए कि कुछ सेब, कुछ सेब केला है, कुछ संतरे आपके कुर्सी है, मतलब इसमें आपके कुछ इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो कुछ का जो संबंध होगा वो इस प्रकार से निरूपित करेंगे। तो कुछ के लिए कौन सा आपको डायग्राम बनाना है, तो ये वाला कि एक सर्कल को थोड़ा सा काटता हुआ सर्कल, तो यानी कि कुछ का जो संबंध होता है ये होगा। सभी का संबंध क्या होगा भाई, एक सर्कल के अंदर एक और सर्कल आ जाएगा, तो सभी के लिए आपको ये वाला डायग्राम बनाना है। यदि आपसे पूछा जाए कि कुछ ए बी नहीं है, जैसे ए मान लिया ए और बी मान लिया ए, बी मान लिया इसको, तो कोई ए बी नहीं है, तो भाई इसके लिए ये वाला डायग्राम बन जाएगा कि कोई ए जो है ना वो बी नहीं है। तो ये दोनों कैसे बनेंगे, अलग अलग डायग्राम बनेंगे। जो अलग डायग्राम बनेगा तो उसमें समझ लो कोई संबंध नहीं है। कुछ के संबंध के लिए ये वाला डायग्राम बनेगा, सभी के लिए एक डायग्राम के अंदर ये वाला डायग्राम बनेगा। बस इतना समझाना था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। क्लियर? तो चलिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, क्वेश्चन को यहाँ से पढ़ना है भाई, और इसके बाद ये आपके सारे विकल्प दिए गए हैं। ठीक है भाई, यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे तो आपके ये जो दिए गए ना, ये आपके सारे विकल्प दिए गए हैं भाई, ये आपके सभी विकल्प दिए गए। थोड़ा सा पेन यहाँ से डिस्टर्ब कर रहा है, ये आप देख सकते हो। तो ये आपके कितने, आपके सारे विकल्प दिए गए हैं। ठीक है, ये आपके सारे क्या दोस्तों विकल्प दिए गए हैं। तो आपको इनमें से क्या बताना है कि कौन सा विकल्प सही है, कौन सा सही नहीं है। तो भाई आपको जैसा डायग्राम को मैंने अभी बताया है तो वैसे ही डायग्राम रखते जाओ और आंसर आप लोग बताते जाएंगे भाई। ठीक है, ये भाई आपके सारे ऑप्शन इस तरफ दिए गए हैं। ठीक है भाई, अब आपको करना क्या भाई, डायग्राम बनाना है और जो भी आंसर होगा वो आपको बताना है। आपको यहाँ से देखे जाए तो एक से लेकर आपके ग्यारह विकल्प हैं टोटल, टोटल आपके ग्यारह विकल्प हैं। अब ग्यारह विकल्पों में से आपका जो भी ऑप्शन सही होगा उसका आंसर देना है। तो सबसे पहले देखो कथन को पढ़ेंगे। कथन में क्या बोला गया है मेरे दोस्त, आपको अक्सर कथन में कहा है कि कुछ एच आर हैं भाई। यहाँ से कुछ का डायग्राम क्या बनाया था मैंने, तो कुछ के लिए डायग्राम ये वाला बनेगा। कुछ एच जो है क्या है भाई, आर है, तो ये दोनों को काटेगा इस प्रकार से। तो ये देखिएगा कुछ एच क्या हो गई भाई, आर। आगे कह रहा है कि कोई पी एच नहीं है, मतलब कोई भी जो पी है ना वो एच नहीं है, एच नहीं है, कोई भी पी, कोई पी एच नहीं है। तो ये पी वाला डायग्राम कैसा बनेगा भाई, सबसे अलग बन जाएगा, क्योंकि कोई भी पी जो है ना वो एच नहीं है। यहाँ तक की बात समझ में आ गई भाई, यहाँ तक की बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत किसी को? अब भाई निष्कर्ष पढ़ो, अब निष्कर्ष पढ़ो। कह रहा है कि कुछ पी एच हैं भाई, जब बोला है कि कोई पी एच नहीं है और ये कह रहा है कि कुछ पी एच है, क्या कुछ भाग पी का एच को काट रहा है? आप कहोगे सर नहीं काट रहा है, तो पहला वाला निष्कर्ष कैसा होगा, गलत होगा। सेकंड कह रहा है कि कुछ आर पी नहीं है भाई, देखो कुछ आर जो है ना वो पी नहीं है, मतलब कुछ आर जो है ना वो पी नहीं है। तो भाई देखो बिल्कुल बात कह रहा है कि कुछ आर जो है ना वो पी नहीं है, तो भाई ये निष्कर्ष कैसा हो जाएगा, आपको सर ये वाला निष्कर्ष बिल्कुल सही हो जाएगा कि कुछ आर पी नहीं है तो भाई नहीं है। क्लियर? यहाँ तक की बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत किसी को? तो भाई कौन सा निष्कर्ष होगा? तो आपको सर केवल नंबर, केवल सेकंड निष्कर्ष अनुसरण कर रहा है, तो कहाँ पर भाई? तो आपको सर ऑप्शन नंबर दो में। तो केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, तो आपको सर ऑप्शन नंबर दो मेरा आंसर जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। उम्मीद करते भी पहला क्वेश्चन समझ में आया। अभी आपके भी और क्वेश्चन है तो प्रैक्टिस अच्छी से हो जाएगी। जिनको लगता है कि सर मुझे समझ में नहीं आया तो भाई इस क्वेश्चन को आसान तरीके से मैंने समझा रहा हूँ भाई, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलिएगा भाई, ऐसा ही एक अगला क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, क्वेश्चन नंबर दो। कुछ नमकीन पिज्जा हैं, कुछ नमकीन जो है ना वो पिज्जा है, ठीक है भाई। यहाँ से भाई कुछ नमकीन का जो पार्ट हो गया भाई, कुछ नमकीन जो है वो क्या भाई पिज्जा है, तो ये हो गया भाई पीछे हो गया पिज्जा। फिर कह रहा है कि कोई भी पिज्जा जो है ना वो बिस्किट नहीं है, यानी कि कोई भी जो पिज्जा है ना पिज्जा, ये कह रहा है कि बिस्किट नहीं है, तो ये वाला डायग्राम हो गया बिस्किट का। ना तो इसमें कुछ का संबंध है ना ही इसमें सभी का संबंध है, तो भाई कुछ पिज्जा जो है ना वो बिस्किट नहीं है भाई। अब देखो पहला निष्कर्ष पढ़ो, कह रहा है कि कोई बिस्किट नमकीन नहीं है, कोई भी बिस्किट नमकीन नहीं है, जबकि इसमें क्या कह रहा है भाई कोई बिस्किट नमकीन नहीं है। भाई आप बताओ, आप बताओ, कोई बिस्किट नमकीन नहीं है, कोई बिस्किट पिज्ज़ा नहीं है, कुछ पिज्ज़ा बिस्किट नहीं है, तो आप बताओ कि कुछ नमकीन तो पिज्ज़ा है, ये कह रहा है कि कोई भी, कोई बिस्किट नमकीन नहीं है, कोई बिस्किट नमकीन नहीं है। भाई नम, बिस्किट नमकीन यहाँ पर हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि भाई यदि इस पिज्ज़ा को नहीं काटेगा तो ये वाला डायग्राम इसको काट सकता था, इसको काट सकता तो बिस्किट आपका यहाँ पर भी आ सकता था, आ सकता था, आपको कुछ भी आ सकता था, लेकिन ये कह रहा है कि कोई बिस्किट नमकीन नहीं है, तो इसलिए ये कैसा होगा, गलत हो जाएगा। यदि यहाँ पर होता कि कुछ बिस्किट नमकीन नहीं है, ये होता तो ये सही होता, तो ये कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कोई बिस्किट पिज़्ज़ा नहीं है, क्या कोई भी बिस्किट पिज़्ज़ा नहीं है भाई? इसमें देखो बोला है कि कोई पिज़्ज़ा बिस्किट नहीं है, जब कोई पिज़्ज़ा बिस्किट नहीं है तो कोई बिस्किट पिज़्ज़ा भी नहीं है, तो आपको भी सर बिल्कुल सही है। जब कोई पिज़्ज़ा बिस्किट नहीं है तो वहाँ पर भाई कुछ कुछ पिज़्ज़ा जो है बिस्किट नहीं है भाई, तो आपको भी सर ये वाला भी बिल्कुल सही है। जब कोई बिस्किट पिज़्ज़ा ही नहीं तो वहाँ पर कुछ पिज़्ज़ा भी बिस्किट नहीं हो सकता है, तो आपको सर दो और तीसरा अनुसरण करता है, तो आपको सर कौन सा होगा भाई, दस वाला पॉइंट हमारा एकदम सही है, दसवां ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दो का क्या आएगा, दस के निष्कर्ष सेकंड और थर्ड अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है भाई, ये देखो अभी आपके सभी 2024 के एग्जाम के ही आए हुए क्वेश्चन है। कह रहा है कि कुछ यू सी है भाई, देखो क्या बोला है कि कुछ यू जो है ना, कुछ यू ये क्या है दोस्तों, ये कुछ सी है, कुछ यू सी है और कोई एल यू नहीं है, मतलब कोई जो एल है ना, एल ये जो है भाई यू नहीं है, तो ये कह रहा है कि नहीं है।
अब बताओ कोई एल यू नहीं है और ये कह रहा है कि कुछ एल यू हैं, क्या कुछ भाग एल का यू को काट रहा है? आप कहोगे नहीं काट रहा है। जब नहीं काट रहा है तो ये कैसा है? गलत है, तो ये गलत होगा। ये कह रहा है कि कुछ एल यू हैं जबकि नहीं काट रहा है। कुछ सी एल है भाई, क्या कुछ सी एल है? भाई हाँ सी एल हो सकता, सी कुछ सी एल नहीं है बोला है, कुछ सी एल नहीं है भाई, बिल्कुल बात सही कि कुछ सी जो है ना वो एल नहीं है, जबकि कुछ सी एल हो भी सकते थे लेकिन कुछ सी एल नहीं है, तो ये वाला कैसा बिल्कुल सही है। तो आपको सर केवल निष्कर्ष जो सेकंड अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि सभी एल वी हैं। भाई सभी वाले का डायग्राम क्या था भाई, जो भी एक गोले के अंदर आपका पूरा गोला आ जाएगा, तो कुछ सभी एल क्या भाई, सभी एल वी हो जाएंगे। तो ये डायग्राम किसका हो गया, वी का। तो सभी एल क्या है भाई, वी है। कह रहा है कि कोई भी एल जो है ना एल वो जे नहीं है, तो भाई जे का डायग्राम कहाँ बनेगा भाई, सबसे अलग बन जाएगा, क्योंकि कोई एल जो है ना वो जे नहीं है। अब पहला निष्कर्ष पढ़ो, कह रहा है कि सभी वी एल हैं, सभी वी, जब सभी एल वी हैं तो वही सभी वी एल हो सकते हैं, हो सकते हैं मेरे दोस्त। तो आप क्या कहोगे सर, क्या सभी वी एल हो सकते हैं? भाई आप कहोगे सर सभी तो नहीं हो सकते हैं, हाँ कुछ हो सकते हैं। मैंने आपसे क्या बोला, जहां पर सभी का, जहां पर सभी का कुछ, जहां पर सभी वाला पार्ट होता है वहां पर कुछ का अंतर जरूर होता है। तो भाई कह रहा कि सभी वी एल, भाई क्या वी वाला पार्ट एल के अंदर है? आप बताओ। आप कहोगे सर एल वी के अंदर है, सभी एल तो वी हैं लेकिन सभी वी एल नहीं। हाँ ये कह सकते हो सर कि कुछ वी एल है, यदि सभी की जगह यहाँ पे कुछ कहता तो कुछ वी एल है तो ये सही हो जाता, लेकिन सभी वी एल नहीं है, कुछ वी एल है, तो पहला निष्कर्ष गलत, पहला निष्कर्ष गलत हो जाएगा। क्या सभी जे वी हैं? भाई जे और वी का तो भाई कोई मतलब सभी वाला डायग्राम तो है ही नहीं, जे तो सबसे अलग है। ये कह रहा सभी जे वी हैं, तो ये सेकंड वाला भी गलत। तो ये तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था भाई, दोनों ही गलत हैं। तो आप क्या कहोगे सर कि कोई भी अनुसरण नहीं करता है, तो क्या होगा मेरे दोस्त? आप कहोगे सर कौन सा ऑप्शन करेंगे भाई, तो आप कहोगे सर ना तो निष्कर्ष फर्स्ट सही है और ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। क्लियर, ना ही फर्स्ट अनुसरण कर रहा है ना ही सेकंड अनुसरण कर रहा है। अब कोई आप लोगों में से ये मत कर देना कि ग्यारहवां नंबर ऑप्शन लगा दो कि फर्स्ट और सेकंड थर्ड अनुसरण नहीं करते। जब थर्ड निष्कर्ष ही नहीं है तो थर्ड का नामो निशान ही नहीं आएगा। तो पहला ऑप्शन देख लिया करो, क्या दिया कि ना तो निष्कर्ष फर्स्ट और ना ही सेकंड अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सभी डब्ल्यू सी हैं भाई, भाई कह रहा है कि सभी डब्ल्यू जितने भी आपके डब्ल्यू हैं और सभी डब्ल्यू जो हैं वो क्या है भाई, सी हैं, तो सभी डब्ल्यू सी के अंदर हो जाएंगे। और कुछ पी जो है ना वो डब्ल्यू है, तो जो कुछ भाग है पी वाला है वो किसको काटेगा, डब्ल्यू को। अब यहाँ से देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, कह रहा है कि कुछ पी जो है ना वो डब्ल्यू है। अब भाई पी कुछ पी डब्ल्यू है तो इसमें से कुछ वाला जो पार्ट है डब्ल्यू को भी काट रहा है और ये दोस्तों सी को भी काट रहा है। तो यहाँ से आपका एक डायग्राम क्या बनेगा कि कुछ सी पी हो सकते हैं, कुछ सी पी हो सकते हैं। क्यों भाई? देखो पी जो है ये डब्लू को तो काट ही रहा है, साथ ही साथ भाई सी को भी काट रहा है। तो निष्कर्ष में कह रहा है कि कुछ सी पी है, तो आपको जी बिल्कुल सही है कि कुछ सी पी है। कह रहा है कि कोई पी सी नहीं है भाई, क्या सी बात है, कोई का तो यहाँ पे कोई फिगर ही नहीं बना है, कोई वाला क्या बताता है जो सबसे अलग बनता है, तो कोई का तो इसमें कोई संबंध ही नहीं, तो गलत होगा। कुछ सी डब्लू नहीं है भाई, देखो कुछ सी जो है वो डब्लू नहीं है। हाँ बात बिल्कुल सही भाई कि कुछ सी डब्लू नहीं है और कुछ सी डब्लू है, तो भाई क्या कहोगे सर, ऑप्शन नंबर तीसरा भी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या तो आप कहोगे सर क्या तीसरा वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई? बताओ भाई आप क्या कहोगे सर, क्या तीसरा बिल्कुल सही होगा? जी नहीं, जी नहीं होगा भाई, कोई सी डब्लू नहीं है भाई, कुछ सी डब्लू नहीं है जबकि कुछ सी डब्लू है ये बोल रहा, तो ये तीसरा कैसा है, गलत है, तीसरा भाई गलत होगा भाई। सेकंड कोई पी सी नहीं है भाई, हाँ बिल्कुल सही भाई कि कोई भी पी जो है ना वो सी नहीं है, कोई पी सी नहीं है लेकिन कुछ पी सी है, तो कोई पी सी नहीं, तो भाई ये वाला आपका सही माना जाएगा भाई। समझ रहे हो ना मेरी बात को, एक बार फिर से देखो ध्यान से। कह रहा है कि कोई पी सी नहीं है, आप भले ही कहो कि इसमें कोई का संबंध नहीं है और ना ही हमें कथन में पी और सी के बारे में बोला था, तो जब कोई कुछ पी सी है तो भाई यहाँ पर कोई पी सी भी नहीं है, तो ये सही होगा। कुछ सी डब्लू नहीं है जबकि कुछ सी जो है वो डब्लू है, तो ये गलत होगा। तो आप क्या कहोगे सर, निष्कर्ष पहला और निष्कर्ष दूसरा अनुसरण कर रहा है। क्या कहोगे सर, पहला भी अनुसरण कर रहा है और दूसरा भी अनुसरण करता है, तो ऑप्शन नंबर तीन वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। अब बताओ बात समझ में आई या नहीं, समझ गए ना मेरी बात? तो क्या कहोगे सर, पहला और दूसरा जो है निष्कर्ष जो है इसका अनुसरण कर रहा है। क्लियर? चलिएगा आगे देखो भी अगला क्वेश्चन। सभी भूमि रिक्त हैं भाई, जितनी भी भूमि है, आप कहोगे सर ये वाला डायग्राम हो जाएगा भूमि का, जितनी भी भूमि है सभी भूमि रिक्त हैं, तो ये आ जाएँगी रिक्त के अंदर, ये आ गई रिक्त के अंदर। कोई भूमि लड़की नहीं है, मतलब क्या कह रहा है कि कोई जो भूमि है ना भूमि, ये कह रहा है कि लड़की नहीं है, तो लड़की वाला डायग्राम क्या बनेगा भाई, गर्ल्स, इसको मान लेते हैं, ये अलग हो जाएगा। कोई भूमि जो है ना वो लड़की नहीं है। क्या सभी रिक्त भूमि है? भाई कुछ रिक्त भूमि हो सकती है, सभी नहीं, तो पहला निष्कर्ष गलत हो गया भाई। पहला निष्कर्ष क्या कहोगे सर, आप कहोगे सर गलत हो गया। कह रहा है कि सभी लड़कियाँ रिक्त हैं, क्या सभी लड़कियाँ रिक्त के अंदर है? आप कहोगे नहीं, ये भी गलत है। तो क्या कहोगे सर, पहला और दूसरा अनुसरण नहीं करता, पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो ना तो फर्स्ट अनुसरण कर रहा है ना ही सेकंड अनुसरण कर रहा है। क्लियर? चलिएगा अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात में देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि कुछ मेज सफ़ेद हैं। भाई देखो कुछ मेज जो है ना भाई, कुछ वाला पार्ट है भाई मेज वाला, ये कुछ मेज कैसी है, सफ़ेद है, तो ये भाई आ जाएगा सफ़ेद वाला पार्ट, ये क्या आ जाएगा भाई सफ़ेद वाला पार्ट। कह रहा है कि कोई सड़क सफ़ेद नहीं, भाई सड़क कहाँ बन जाएगी, अलग आ जाएगी। कह रहा है कि कोई सड़क जो है ना वो सफ़ेद नहीं है।
कोई जो सड़क है ना वो कह रहा है कि सफ़ेद नहीं है, तो सड़क से सफ़ेद का कोई भी मतलब लेना देना नहीं है। अब निष्कर्ष पढ़ो, कह रहा है कि कोई सफ़ेद सड़क नहीं है। जब कोई सड़क सफ़ेद नहीं है तो कोई सफ़ेद भी सड़क नहीं, तो भाई आपको पहला ही निष्कर्ष तो बिल्कुल सही है, जिस तो कथन से ही हमें मिल गया, तो पहला निष्कर्ष तो बिल्कुल सही है। कह रहा है कि कोई सड़क मेज नहीं है भाई, क्या सड़क वाला मेज को काट सकता था भाई? आप कहोगे सर काट सकता था भाई, काट सकता था। ये कह रहा है कि कोई सड़क मेज नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। कोई सफ़ेद मेज़ नहीं है भाई, कोई सफ़ेद मेज़ भाई, कुछ सफ़ेद मेज़ है भाई, ये तो ये भी गलत हो जाएगा भाई। तो क्या कहोगे सर, केवल निष्कर्ष पहला अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार वाला विकल्प आपका सही होगा कि केवल निष्कर्ष पहला अनुसरण करता है। क्लियर। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, कुछ एफ टी है भाई। अब देखो ध्यान से मेरी बात को, क्या कह रहा है कि कुछ एफ जो है ना भाई, कुछ एफ ये भाई टी वाले पार्ट को काटेगा और सभी एफ जो है ना वो के हैं, तो सभी एफ जो है ना ये किसके अंदर आ गए भाई, के के अंदर। तो ये वाला डायग्राम बनेगा भाई, बात समझ में आ गई, क्योंकि टी वाला जो एफ को भी काट रहा है, के को भी काट रहा है। क्या कुछ के टी है, तो आपको जी बिल्कुल सही है। क्या सभी टी एफ के अंदर भाई, गलत हो जाएगा भाई। क्या सभी के एफ है भाई, ये भी नहीं, कुछ के एफ हो सकते हैं। तो आप क्या कहोगे मेरे दोस्त, आप कहोगे सर केवल पहला ही अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार is the right answer, केवल फर्स्ट अनुसरण करता है भाई। डायग्राम बना लो, आंसर आ जाएगा अपने आप। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कोई ए बी नहीं है भाई, मतलब कह रहा है कि कोई जो ए है ना वो बी नहीं है, मतलब ए वाला डायग्राम जो है वो आपका अलग बनेगा और बी वाला अलग बन जाएगा। कुछ बी पी है, तो भाई यहाँ से बी और पी में क्या बनेगा भाई, कुछ का डायग्राम बनेगा इस प्रकार से। कुछ बी ए नहीं है भाई, क्या बोला है, क्या बोल रहा है, क्या क्या कुछ ए बी नहीं है। जब कोई ए बी नहीं है तो वहां पर कुछ का भी संबंध होगा, तो आपको इधर बिल्कुल सही है कि ये कोई कुछ बी ए नहीं है। क्या कुछ पी ए नहीं है भाई, पी ए को काट सकता था, ये कह रहा नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। पी ए वाले को काट सकता था भाई, यहाँ से इसको भाई पी काट सकता था और यहाँ से इसको बी, ये भाई ये वाला डायग्राम बन सकता था, यानी कि क्या भाई पॉसिबिलिटी हो सकती थी। तो क्या होगा भाई, आप कहोगे सर नहीं है तो गलत हो जाएगा, कुछ पी ए नहीं है, तो भाई देखो कुछ पी ए नहीं है भाई, कैसा है, गलत है। आगे देखते हैं तो क्या होगा भाई, पहला ऑप्शन निष्कर्ष हमारा बिल्कुल सही है, तो आप कहोगे सर पहला निष्कर्ष अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। कोई लाल काला नहीं है, क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि कोई जो लाल है ना वो काला नहीं है, तो भाई लाल वाला पार्ट यानी कि रेड, कोई लाल काला नहीं है तो ब्लैक अलग है। कुछ चूहा काला, कोई चूहा काला नहीं है, तो भाई चूहा कहाँ पर आ गया भाई, कोई चूहा काला नहीं है तो भाई ये आ गया चूहा यानी कि रेट, रेट मीन्स चूहा। तीनों अलग अलग डायग्राम बनेंगे भाई। कुछ वाला अंतर तो ना तो यहाँ पर है, कुछ का अंतर है, जब कुछ का अंतर है ही नहीं तो कुछ वाले तो सारे गलत होंगे भाई। तो भाई ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है ना ही सेकंड। जब कोई का अंतर आ रहा है भाई, कोई वाला जब डायग्राम बना है, जब तीनों अलग अलग है तो वहाँ पे कुछ का सभी वाले तो सारे ऑप्शन ही गलत हो जाएंगे भाई। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। देखो अगला क्वेश्चन, कोई एस टी नहीं है भाई, कोई भी एस जो है ना वो टी नहीं है, तो एस अलग हो गया, टी अलग हो गया।
को कुछ यू एस है, मतलब यू वाला जो पार्ट है वो एस को काटेगा। कह रहा है कि कुछ यू टी है, बताओ क्या कह रहा है, कुछ यू टी नहीं है और सभी टी यू है भाई। सेकंड तो बिल्कुल गलत है भाई। अब पहला ध्यान से सुनो, पहला ध्यान से सुनो, क्या कुछ यू टी नहीं है भाई? बिल्कुल बात सही कह रहा है कि कुछ यू टी नहीं है और कुछ हो सकते हैं कुछ नहीं हो सकते, तो पहला निष्कर्ष सही है। तो ऑप्शन नंबर चार केवल फर्स्ट अनुसरण करता है, फर्स्ट अनुसरण करता है। क्यों? क्योंकि कुछ यू टी को काट सकता था और वही कह रहा है कि कुछ नहीं काटेंगे, तो कुछ यू टी नहीं है, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, सभी लाल हरे हैं भाई, जितने भी लाल हैं ना सभी लाल, वो कैसे हैं, सभी लाल हरे हैं। और कह रहा है कि कुछ गुलाबी हरे हैं, मतलब गुलाबी वाला पार्ट ये इसको काटेगा, तो ये आ जाएगा इसके अंदर, तो ये वाला डायग्राम आपके सामने बनके तैयार हो जाएगा भाई। अब निष्कर्ष पढ़ो, कह रहा है कि कुछ गुलाबी लाल नहीं है भाई, कह रहा है कि कुछ गुलाबी लाल नहीं है, तो ये कैसा भाई, कुछ का तो अंतर लाल गुलाबी खाने, तो ये गलत हो जाएगा भाई। सभी हरे लाल हैं, क्या सभी हरे लाल हैं भाई? नहीं, कुछ हरे लाल हो सकते हैं, सभी नहीं होंगे, तो गलत। कुछ हरे लाल हैं, हाँ कुछ हरे लाल हो सकते हैं, तो आप क्या कहोगे सर, केवल और केवल थर्ड अनुसरण करता है। सभी हरे लाल नहीं, कुछ का संबंध है, तो भाई देखो कुछ हरे लाल हो सकते हैं, आपको सर तीसरा अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर छः वाला विकल्प सही हो जाएगा। कह रहा है कि केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है, तो क्या होगा मेरे दोस्त, बारहवें का कौन सा होगा भाई, छठवां आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर तेरह, कुछ मोबाइल घड़ी है भाई। अब देखो मोबाइल, अब मोबाइल वाला जो पार्ट होगा वो घड़ी वाले को काटेगा। मोबाइल कह रहा है कि कुछ मोबाइल जो है ना वो क्या है भाई, घड़ी है, तो कुछ मोबाइल भाई घड़ी वाले को काटेगी, ठीक है। कोई घड़ी लैपटॉप नहीं है, कोई भी घड़ी जो है ना वो लैपटॉप नहीं है, तो ये हो गया भाई लैपटॉप, तो लैपटॉप हो जाएगा भाई सबसे अलग। बस ये वाला डायग्राम बना लो भाई। अब, अब निष्कर्ष में ला लो, निष्कर्ष में कह रहा है कि कोई लैपटॉप मोबाइल नहीं है भाई, लैपटॉप मोबाइल नहीं है, क्या कोई लैपटॉप मोबाइल नहीं है भाई? भाई लैपटॉप मोबाइल वाले को काट सकता था, तो ये कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कुछ लैपटॉप घड़ी नहीं है भाई, कुछ लैपटॉप घड़ी नहीं है, तो भाई बिल्कुल बात सही कि कुछ लैपटॉप घड़ी नहीं, तो ये कैसा है, बिल्कुल सही है। तो तेरहवां का केवल सेकंड अनुसरण करता है, तो आपको सर ऑप्शन नंबर दो, केवल निष्कर्ष दूसरा अनुसरण कर रहा है। भाई कुछ लै-, कुछ लैपटॉप जो है वो घड़ी नहीं है और कुछ है भाई, कोई लैपटॉप मोबाइल वाले का कोई संबंध नहीं होगा भाई। कोई लैप कहता कि कुछ लैपटॉप मोबाइल नहीं है तो ये सही होता, तो ये सही होता भाई, कोई का कोई संबंध नहीं तो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट, कोई जी एम नहीं है भाई, कोई भी जी जो है ना वो एम नहीं है, तो जी अलग आ गया, एम अलग आ गया। कुछ ए एम है तो भाई एम वाला पार्ट ए को काटेगा, तो ये वाला डायग्राम बन के तैयार हो जाएगा। निष्कर्ष कह रहा है कि कुछ एम ए है भाई, देखो एम और ए में कुछ का संबंध है, आपको जी बिल्कुल है। कुछ एम जी, भाई जी तो सबसे अलग है, गलत हो गया भाई, एम और जी का कोई संपर्क नहीं, एम जी गलत हो, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार is the right answer. Clear मेरे दोस्त? चलेगा अगला क्वेश्चन देखो भाई, बहुत सारे क्वेश्चन है तो दोस्तों मैं जल्दी जल्दी से क्वेश्चनों को करना है। अब भाई देखो कह रहा है कि कुछ टी एस है भाई, देखो कुछ वाला टी वाला पार्ट है वो एस को काटेगा इस प्रकार से।
कोई आर एस नहीं है भाई, ठीक आर है, कोई एस टी नहीं है, मतलब कुछ एस टी, कुछ टी एस है और कह रहा है कि कोई एस टी नहीं है। अब क्या करोगे भाई, जबकि यहाँ पे बोला है कि कुछ टी एस है, ये कह रहा है कि कोई एस जो है ना वो टी नहीं है भाई, कुछ एस आर नहीं है क्या, क्या कुछ एस जो है वो आर नहीं है भाई? देखो कोई एस आर नहीं है भाई, कोई भी एस जो है ना वो आर नहीं है, आपको सर बिल्कुल सही है। कोई आर टी नहीं है भाई, कोई आर टी नहीं है, ये आपसे पूछा भाई क्या कोई आर टी, जब कोई एस आर नहीं है तो कोई आर टी नहीं है भाई, हमसे क्या बोला है, कोई एस टी नहीं है भाई। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट लग रहा है मेरे को, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट लग रहा है, जानते हो क्या? देखो कुछ टी एस है, कोई आर जो है ना वो एस नहीं, मतलब आर जो है ये एस वाला नहीं है, तो मतलब कोई आर, जब कोई आर एस नहीं है तो कोई एस आर नहीं, तो बात आई बिल्कुल सही है। अब कह रहा है कि कोई आर टी नहीं, क्या आर को टी के बारे में कोई संबंध बताया है? कोई का संबंध नहीं, जबकि आर टी को काट सकता है, तो ये क्या कहोगे सर आपको ये वाला तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि आर टी को काट सकता था, आप चाहते तो आर को यहाँ से बना सकते थे, लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई आर टी नहीं है, कुछ आर टी है जबकि, लेकिन कोई आर टी, यहाँ पर यहाँ पे कहता कि कुछ आर टी है, अगर कुछ कह देता तो ये सेंटेंस सही हो जाता, ये कह रहा है कि कोई आर टी नहीं, तो ये कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो क्या होगा, केवल फर्स्ट आंसर करता है ऑप्शन नंबर चार, ये कोई एस टी नहीं है, तो भाई इसका तो कोई संबंध ही नहीं, तो मुझे लगता है ये गलत होगा इस क्वेश्चन में मेरे हिसाब से, तो भाई ये तो कोई फालतू चीज़ है, इसका तो कोई यूज ही नहीं है। जब कुछ टी एस है तो कोई एस टी नहीं है, तो मतलब क्या है इसका, है ना, तो ये भाई कट कर देना है यहाँ से, इसका कोई मतलब है नहीं। चलिएगा अभी अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, सभी पी जी हैं भाई, देखो सभी पी क्या है भाई, सभी पी हैं वो जी के अंदर आ जाएंगे, कुछ बी जी है, मतलब कुछ बी वाला पार्ट है वो जी के हिस्से को काटेगा इस प्रकार से, कुछ बी जो है ना वो जी है। अब देखो निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा है कि कुछ बी पी है क्या, क्या कुछ बी का जो पार्ट है वो पी को काट रहा है भाई? आप कहोगे जी नहीं काट रहा है, नहीं काट रहा तो ये गलत होगा। क्या कह रहा है कि सभी जी पी हैं, क्या सभी जी पी हैं भाई? नहीं, मैंने क्या बोला कि सभी पी जी हैं लेकिन सभी जी पी नहीं हो सकते, कुछ जी पी हो सकते हैं, तो ये भी गलत। क्या कुछ जी पी हैं भाई? आप कहोगे जी बिल्कुल सही, तो क्या कहोगे, केवल थर्ड अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर छठवां बिल्कुल सही है, केवल थर्ड निष्कर्ष अनुसरण कर रहा है। क्लियर। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर सत्रह, कोई एम एन नहीं है, एम अलग आ गया भाई, कोई भी एम जो है ना वो एन नहीं है तो एन अलग हो जाएगा। कुछ ओ एन है, मतलब ओ वाला जो पार्ट है वो एन को काट रहा है इस प्रकार से, तो ये डायग्राम बन गया भाई, ये वाला डायग्राम बन गया भाई। अब देखो निष्कर्ष, सभी ओ एम, भाई सभी ओ एम कहाँ है भाई, सभी का कोई मतलब ही नहीं है तो गलत हो गया भाई, सभी वाला तो भाई बिल्कुल ही गलत है। अब भाई दूसरा आंसर पढ़ो, कुछ कोई एन एम नहीं है भाई, देखो कोई एन एम नहीं, जब कोई एम एन नहीं है तो कोई एन एम नहीं भाई, निष्कर्ष वाला और कथन का तो सेम ही है, सेम लिख दिया भाई, तो ये कैसा हो गया, बिल्कुल सही, जब कथन और निष्कर्ष सेम है तो यही आंसर हो गया भाई, ऑप्शन नंबर दो केवल सेकंड अनुसरण करता है, केवल सेकंड अनुसरण कर रहा है। क्लियर। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सभी पहिए साइकिल हैं, मतलब क्या कह रहा है कि जितने भी पहिए हैं सभी पहिए, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पहिए, सभी पहिए क्या भाई, सभी पहिए साइकिल है, तो भाई ये आ गए साइकिल के अंदर, सभी पहिए क्या भाई साइकिल है। अब कह रहा है कि कुछ साइकिल टब है, अब यहाँ पे कुछ वाला जो ये हो गया टब, कुछ साइकिल क्या भाई, कुछ साइकिल टब है, तो ये साइकिल वाला जो पार्ट है ये कुछ भाग टब को काटेगा। क्या कह रहा है कि सभी टब पहिए, भाई आप ये बताओ, मैंने आपको सारे डायग्राम बता दिए कि सभी के लिए क्या बनता है, कुछ के लिए क्या बनता है, कोई नहीं के लिए क्या बनता है। ये बोल रहा है कि सभी टब पहिए, क्या सभी टब पहिए के अंदर आ रहे हैं भाई? भाई कुछ तो आ नहीं रहे तो सभी कहाँ से आएगा, तो ये भी गलत है। क्या सभी साइकिल टब हैं? भाई सभी साइकिल टब थोड़ी है भाई, कुछ साइकिल टब है, तो ये भी गलत। सभी साइकिल पहिए हैं भाई, क्या सभी साइकिल पहिए के अंदर आ रहे भाई? नहीं, कुछ साइकिल पहिए हो सकते हैं लेकिन सभी साइकिल पहिए, तो ये भी गलत। तो क्या कहोगे सर, तीनों ही गलत हैं। तो क्या कहोगे, कोई भी निष्कर्ष ना तो फर्स्ट अनुसरण कर रहा है, ना ही सेकंड, ना ही थर्ड अनुसरण नहीं करता। तो अब आपको ग्यारह नंबर लगा देना है। ग्यारह नंबर वाला विकल्प बिल्कुल सही कि कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सभी एफ एस हैं भाई, जितने भी एफ है ना वो वो सारे एस के अंदर आ जाएंगे इस प्रकार से, और कुछ एस जो है ना वो आर को काट रहे हैं भाई, कुछ एस जो है ना वो आर को काटेगा इस प्रकार से। अब मिलाओ निष्कर्ष, कुछ आर एफ है भाई, क्या कुछ आर वाला जो भाग है वो क्या एफ को काट रहा है? आपको नहीं काट रहा है, जब नहीं काट रहा है तो ये कैसा होगा भाई, आपको भी सर गलत हो जाएगा। कोई एस है भाई, कोई का तो संबंध ही नहीं, तो ये भी गलत। कुछ आर एस हैं भाई, कुछ आर एस हैं, ये कह रहा है कुछ आर एस नहीं है, तो ये भी गलत। क्या कहोगे, ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण किया, ना ही थर्ड अनुसरण किया, ना ही सेकंड। तो भाई इसके भी तीनों निष्कर्ष कैसे हैं, गलत हैं। तीनों निष्कर्ष इसका पालन नहीं कर रहे, तीनों ही गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कुछ एल एस है भाई और सभी टी एस है, मतलब जितने भी टी है ना भाई, सभी टी, सभी टी वाला जो पार्ट है वो किसके अंदर आएगा भाई, सभी टी एस हैं, और कुछ एल जो है ना वो एस को काटेंगे इस प्रकार से। तो कुछ एल जो है वो किसको काट दिए भाई, एस को। इस प्रकार से डायग्राम बन जाएगा भाई। अब निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा कि कोई टी एल नहीं भाई, जब यहाँ पे देखो कुछ का संबंध है, सबका संबंध है, कोई का तो नाम ही नहीं है, तो भाई कोई वाला तो बिल्कुल गलत कर दो, कोई वाला कोई एस टी नहीं है भाई। अब यहाँ पे देखो भाई, कह रहा है कि कोई एस टी, जब मैंने बोला है कि यहाँ पर जब सबका और कुछ का संबंध बना तो कोई तो वाला तो आएगा ही नहीं, कोई वाला तो आएगा नहीं, तो दोनों ही गलत है। तो आप क्या कहोगे सर, ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है, ना ही सेकंड अनुसरण कर रहा है, ना तो निष्कर्ष पहला और ना ही निष्कर्ष दूसरा अनुसरण करता है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, कोई फूल पौधा नहीं है भाई। यहाँ पे क्या बोला है कि कोई भी जो फूल है ना, फूल ये पौधा नहीं है, ये जो है ना पौधा नहीं है, तो ये आ जाएगा भाई पौधा, ये नहीं है। कुछ जानवर फूल है, मतलब ये जानवर वाला जो हिस्सा है ना ये फूल वाले को काटेगा इस प्रकार से, कुछ जानवर फूल है। अब निष्कर्ष मिलाओ, कुछ जानवर पौधा नहीं है, क्या कुछ जानवर पौधे नहीं है? आप कहोगे सर क्या कुछ जानवर पौधे नहीं है, तो भाई बिल्कुल सही है, क्योंकि जानवर और पौधे में कोई का संबंध तो है नहीं, लेकिन कुछ का संबंध हो सकता है, कुछ का संबंध हो सकता है, तो इसलिए क्या है ये सही है कि कुछ जानवर पौधे नहीं है। क्या सभी पौधे जानवर भी, सभी का थोड़ी, कुछ पौधे का हो सकता है, लेकिन सभी वाला गलत। तो क्या कहोगे, निष्कर्ष केवल पहला ही अनुसरण करता है, तो 21 का ऑप्शन नंबर 4, केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी आर टी है भाई, जितने भी आर है ना भाई आर, वो सभी आर क्या भाई, सभी आर आ जाएंगे टी के अंदर, सभी आर जो है टी है, कुछ एक्स आर हैं, कुछ एक्स वाला पार्ट है भाई आर को काटेगा इस प्रकार से, जब आर को काटेगा तो साथ में ये टी भी कटेगा, जब जब आर कटेगा तो भाई टी भी कटेगा। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ, जब यहाँ पर देखो निष्कर्ष देखो किसके किसके हैं, आप क्या कहोगे सर यहाँ पर तो सभी निष्कर्ष हो रहा है और कुछ का हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कोई का तो कोई निष्कर्ष ही नहीं है, यहाँ पर कोई का तो कोई निष्कर्ष नहीं, तो कोई वाले तुरंत काट दो। इसमें भी देखो कोई शब्द आया गलत कर दो, इसमें देखो कोई ये भी गलत कर दो, तो क्या होगा भाई कुछ आर एक्स है तो ये बिल्कुल सही, तो केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण कर रहा है ऑप्शन नंबर 2। मेरी बात हमेशा याद रखो, जैसा डायग्राम बनेगा आंसर वैसा ही देना है। जब डायग्राम में यहाँ पे सभी का डायग्राम है और कुछ का डायग्राम है, कोई वाला तो नाम ही नहीं आया, तो कोई वाला तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, 100% नहीं होगा। तो भाई कोई वाले तो तुरंत हटा दो, जब दो हट गए तो भाई क्या बचा, कुछ आर एक्स है, तो भाई देखो आर एक्स वाले को काट रहा है तो यही आंसर हो जाएगा। क्लियर? उम्मीद करते हैं बातें समझ में आ रही हैं और क्लियर भी होती जा रही होंगी। कोई भी डाउट हो तो एक बार हमें कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी प्रैक्टिस चलेगी, इसीलिए तो 100 क्वेश्चन इसमें दिए गए ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है ना वो अच्छी हो जाएगी। तो 50 क्वेश्चन आज करेंगे, 50 क्वेश्चन कल कर लेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, कुछ टी वाई है और सभी वाई जेड है। कह रहा है कि कुछ टी जो है ना वो टी, वो क्या भी वाई है, कुछ टी वाई है और जितने भी वाई है वो सारे जेड के अंदर है भाई। इस प्रकार से डायग्राम बनेगा भाई, इस प्रकार से डायग्राम आपके सामने बनेगा भाई। अब देखो निष्कर्ष मिलाओ, क्या कुछ जेड वाई है, क्या कुछ जेड वाई के अंदर आ सकता है भाई? आप कुछ जेड वाई हैं, लेकिन ये कह रहा है कि कुछ जेड वाई नहीं, तो ये क्या गलत है। जबकि कुछ जेड वाई हैं, ये कह रहा है नहीं है, तो ये गलत है। कुछ जेड टी, अभी बिल्कुल बात सही है कि कुछ जेड का जो भाग है वो टी को काट रहा है, तो आपको सर ये बिल्कुल सही है। तो क्या कहोगे सर, केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर 2 is the right answer. केवल निष्कर्ष दूसरा अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24। अभी 24 देखो, कोई ब्रश ब्रेड नहीं है, मतलब ये जो ब्रश वाला पार्ट है ना, ये ब्रश यहाँ पे लिख देता हूँ बी आर, तो ये कोई ब्रश जो है ना ये ब्रेड नहीं है, ये कह रहा है कि ब्रेड नहीं है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ब्रेड।
और कुछ टेबल ब्रश हैं भाई, मतलब ये टेबल, ये आ गई टेबल, अब कुछ टेबल वाला जो भाग है ये ब्रश को काट रहा है। कुछ टेबल बेड नहीं है, ये क्या कह रहा है कि कुछ टेबल बेड नहीं है। अब ये क्या बोला कि कुछ टेबल बेड नहीं, भी देखो कुछ टेबल बेड नहीं है भाई, बात बिल्कुल सही है, ऐसा डायग्राम अभी मैंने आपको बताया भी था भाई। यदि यदि ये कहता कि कोई टेबल बेड नहीं है तो, तो ये गलत हो सकता था, लेकिन ये कह रहा है कि कुछ टेबल बेड नहीं है, तो भाई आपको भी बिल्कुल सही है। क्या सभी बेड टेबल है भाई? सभी का तो कहीं निष्कर्ष नहीं, तो सभी वाला गलत। देखो जब बात जिसकी कही जाए कथन में हमें उसी का अकॉर्डिंग देना है आंसर। अब देखो कोई और कुछ का भाई यहाँ पे डायग्राम बना, अब डायग्राम में देखो किसका संबंध है, एक तो कोई नहीं का संबंध है और एक कुछ का, तो जब सभी वाला तो जब नाम ही नहीं दिया डायग्राम में तो सभी वाला क्या होगा, बिल्कुल गलत होगा, तो एक ही तो ऑप्शन है, तो यही आंसर होगा, केवल फर्स्ट आंसर करता है ऑप्शन नंबर चार। Next question, question number twenty five, कोई एक्स डब्लू नहीं है भाई, कोई भी एक्स, कोई भी एक्स जो है ना ये कह रहा है कि डब्लू नहीं है, तो डब्लू वाला क्या रहा है डब्लू नहीं, तो डब्लू कहाँ हो जाएगा अलग। और कुछ वाई एक्स है, मतलब कुछ वाई वाला जो पार्ट होगा भाई एक्स को काटेगा इस प्रकार से, तो कुछ वाई एक्स है, तो ये डायग्राम बनेगा भाई, ठीक है। तो भाई ये वाला डायग्राम जो है बन जाएगा। अब भाई निष्कर्ष मिला दें, कुछ वाई डब्लू नहीं है भाई, कुछ वाई जो है ना वो डब्लू नहीं है भाई, बिल्कुल बात सही है, कुछ वाई जो है ना वो डब्लू नहीं है, तो गलत, ये कैसा है सही है। अब ये देखो सभी का तो डायग्राम ही नहीं, तो ये गलत हो गया, जब सभी की बात ही नहीं कही गई है पूरे डायग्राम में, क्या कहीं पर भी सभी सभी का जो डायग्राम बना नजर आ रहा है आपको, आप कहोगे नहीं आ रहा है, जब नहीं आ रहा तो तुरंत गलत करो, तो क्या है केवल फर्स्ट आंसर करता है, ऑप्शन नंबर चार is the right answer. उम्मीद करते हैं मेरे दोस्त आपको यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है कि सभी सी वी हैं, जितने भी सी हैं ना भाई, सभी सी जो हैं वो क्या है भाई वी के अंदर आ जाएंगे इस प्रकार से। अब कह रहा है कि कोई भी सी जो है ना वो बी नहीं है, तो ये बी वाला जो डायग्राम होगा ये ए बी वाला बी, ये कैसा होगा अलग होगा, ये इस प्रकार से कैसा भी अलग हो जाएगा, ठीक है। अब ये ऑप्शन मिलाओ, कह रहा है कि सभी वी सी है भाई, सभी वी सी थोड़ी है भाई, कुछ वी सी हो सकते हैं, तो ये तो गलत है। कह रहा है कि सभी बी, सभी वाला तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि सभी वाला तो डायग्राम कहीं पर भी नहीं है, सभी वाला डायग्राम तो कहीं पर भी है ही नहीं, एक ही है, तो सभी बी वी नहीं है, सभी वी सी नहीं, तो भाई एक ही है, लेकिन इसमें तो कोई निष्कर्ष इसका पालन ही नहीं कर रहा है, तो ना तो निष्कर्ष पहला सही है और ना ही निष्कर्ष दूसरा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कुछ एल जी हैं भाई, क्या बोला है कि कुछ एल जो है ना एल ये क्या भी जी हैं, तो कुछ एल जो है क्या है जी हैं, और सभी टी जो है ना वो जी हैं, यानी कि टी के अंदर आएंगे, तो ऐसा करते हैं इसको मान लेते हैं टी, और जितने भी टी हैं ये क्या हो जाएंगे भाई जी हो जाएंगे, तो ये वाला डायग्राम आपके सामने यहाँ पे बन के तैयार हो जाएगा।
उम्मीद करते हैं बात समझ में आ गई। तो ये वाला जो डायग्राम है आपके सामने बनके तैयार हो जाएगा। अब भाई निष्कर्ष में लाओ, यहाँ पे आप ये बताओ, अब मैं आपसे एक बात कहूँ, अब मैं आपसे एक बात कहूँ कि सर आप हमें ये बताइए कि क्या इस क्वेश्चन में कोई डायग्राम जो आप देख रहे हो, क्या इस डायग्राम को मैं कहीं पर भी कोई का संबंध आपको नज़र आ रहा है? आप कहोगे नहीं, यहाँ पे तो कुछ का संबंध है और सभी का। जब कोई का तो ना तो कथन में कोई के बारे में शब्द दिया है, ना ही डायग्राम में। जब कथन में नहीं दिया तो डायग्राम भी नहीं बनेगा। तो जब डायग्राम में कहीं पर भी कोई की बात नहीं तो कोई वाला कोई भी विकल्प ऐसा नहीं होगा जो इस क्वेश्चन को सही करेगा। तो भाई कोई इसमें भी है, कोई इसमें भी, तो आपको सर दोनों गलत है, बस आगे बढ़ो। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण किया, ना ही निष्कर्ष सेकंड करेगा। ये भाई ट्रिक हमेशा अपने माइंड में जमा के रखो। जैसा डायग्राम में जब देखो, जब डायग्राम में सभी और कुछ की बात की जाएगी तो वहाँ पर कोई वाले का कोई काम नहीं है, और जहाँ पर कोई और कुछ की बात होगी तो वहाँ पर सभी का काम नहीं है। समझ रहे हैं ना भाई, सीधी सी बात है। तो आप उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। जब समझ में आ गया तो आगे बढ़ो भाई। कह रहा है कि कुछ पंखे मेज़ हैं भाई, क्या बोला है कि कुछ पंखे जो है ना भाई, कुछ पंखे, तो कुछ पंखे वाला जो भाग है वो मेज़ को काटेगा इस प्रकार से। तो कुछ पंखे क्या भाई मेज़ हैं, और सभी पंखे पतंग भाई, सभी पंखे क्या भाई पतंग है, तो इस प्रकार से पतंग के अंदर आ जाएंगे पंखे, पतंग के अंदर क्या आ जाएंगे पंखे। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा है कि कुछ पतंग मेज़ हैं, क्या कुछ पतंग का भाग मेज़ को काट रहा है भाई? आप कहोगे जी सर बिल्कुल काट रहा है, तो ये पहला निष्कर्ष सही है। क्या सभी मेज़ पंखे भी, सभी मेज़ थोड़ी हैं, कुछ मेज़ पंखे हैं, तो सभी वाला तो गलत हो गया। क्या सभी पतंग पंखे भाई? नहीं, जहाँ पर सभी पंखे पतंग हैं तो वहाँ पर कुछ पतंग पंखे हो सकते हैं, सभी पतंग पंखे नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो क्या कहोगे सर, 28 का केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर 4 is the right answer. केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ संगीतकार गिटार वादक हैं भाई, ये कौन हो गए भाई? संगीतकार हो गए भाई, ये हो गए भाई संगीतकार। तो कुछ संगीतकार क्या भाई गिटार वादक है, तो ये हो गए भाई गिटार बजाने वाले गिटार। और सभी गिटार वादक कलाकार हैं। अब जितने भी गिटार वादक हैं ये वाले, तो ये सभी क्या बन गए भाई? कलाकार आ गए। तो सभी गिटार वादक क्या भाई? कलाकार हैं। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा है कि कुछ कलाकार गिटार वादक हैं, क्या कुछ कलाकार गिटार वादक हैं? जब सभी गिटार कलाकार हैं तो कुछ कलाकार गिटार हो सकते हैं भाई, बिल्कुल पॉसिबल है, तो ये बिल्कुल सही है। क्या कुछ संगीतकार कलाकार नहीं है? जबकि कुछ संगीत कलाकार हैं। जब कुछ संगीतकार कलाकार हैं, ये कह रहा है नहीं है, जबकि कुछ संगीत कलाकार हैं, ये कह रहा है कि कुछ संगीतकार कलाकार नहीं है, तो ये गलत है। तो केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर 4। ऑप्शन नंबर 4 वाला विकल्प सही है, केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ पीले हरे हैं, मतलब क्या कह रहा है कि कुछ जो पीले हैं ना भाई, कुछ पीले, ये भाई हरे वाले को पार्ट को काट रहे हैं इस प्रकार से, तो कुछ पीले हरे हैं और सभी सफ़ेद हरे हैं। जितने भी सफ़ेद हैं ना वो सभी सफ़ेद जो हरे के अंदर आ रहे हैं। तो जब सभी सफ़ेद, तो ये मान लो लो सफ़ेद और सभी सफ़ेद हरे के अंदर आ रहे हैं और हरा वाला भाग पीले वाले को भी काट रहा है। तो भाई ये डायग्राम बनके तैयार हो गया। ये डायग्राम मेरे दोस्त बनके तैयार हो गया। निष्कर्ष मिलाओ, क्या कुछ हरे पीले को काट रहा भी बिल्कुल बात सही है। तो जब क्वेश्चन में बोला जब कुछ पीले हरे हो सकते तो कुछ हरे पीले क्यों नहीं हो सकते, बिल्कुल हो सकते हैं। कुछ हरे सफ़ेद है भाई, जब सभी सफ़ेद हरे के अंदर है तो वहाँ पर कुछ हरे सफ़ेद हो सकते, तो ये भी सही है। तो क्या कहोगे सर, आपको सर निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर तीन वाला विकल्प बिल्कुल सही है। निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला दिया गया है दोस्तों आपको कौन सा, इकतीस नंबर। सभी खिलाड़ी लंबे हैं भाई, क्या बोला भाई, जितने भी प्लेयर्स हैं ना भाई, जितने भी खिलाड़ी हैं, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ खिलाड़ी, सभी खिलाड़ी कैसे भी, सभी खिलाड़ी लंबे हैं, तो भाई सभी खिलाड़ी किसके अंदर आ गए भाई, लंबे के अंदर आ जाएंगे। और सभी लंबे छोटे भाई, अब यहाँ पर देखो सभी वाला डायग्राम, जितने भी लंबे हैं ना भाई सभी छोटे के अंदर आ गए। तो ये डायग्राम दोस्तों आपके सामने बनके तैयार हो गया भाई सभी वाला। अब निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा कि कुछ खिलाड़ी छोटे हैं भाई, जब सभी का अंदर संबंध होता है वहाँ कुछ का भी संबंध होता है भाई, कुछ खिलाड़ी छोटे हैं, तो जब सभी खिलाड़ी लंबे हैं और सभी खिलाड़ी छोटे के भी अंदर आ रहे हैं, तो जब सभी का संबंध है तो वहाँ पर कुछ का भी संबंध होगा, तो आपको सर बिल्कुल सही है। कोई भाई जब मैंने बोला कि जब सभी का संबंध है तो कोई कहाँ से आ गया, तो कोई वाला तो बिल्कुल निष्कर्ष हो ही नहीं सकता है। अब ना तो यहाँ पर कोई का संबंध होगा, होगा तो कुछ, क्योंकि जहाँ सभी की पॉसिबिलिटी होती है वहाँ पर कुछ की भी पॉसिबिलिटी बनती है, लेकिन कोई का तो कोई मतलब ही नहीं। तो क्या कहोगे सर, केवल निष्कर्ष पहला अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, क्या बोला गया है, कुछ एम जेड है, मतलब कह रहा है कि कुछ एम जो भाग है ना वो ये जेड को काट रहा है इस प्रकार से, और कोई जेड जो है ना भाई, कोई जेड ये कह रहा है आर नहीं है, तो भाई आर नहीं है तो ये आर वाला डायग्राम अलग हो जाएगा, ठीक है। अब भाई निष्कर्ष पढ़ो, क्या कह रहा है कि सभी एम आर, भाई क्या सभी, अब यहाँ पर देखो निष्कर्ष में कुछ का संबंध है कोई का, तो सभी का तो कहीं संबंध ही नहीं, तो सभी वाला तो बिल्कुल गलत है। यहाँ पर भी देखो सभी आर जेड है तो ये भी गलत हो जाएगा भाई। अब एक बचा कुछ एम आर नहीं है भाई, बिल्कुल बात क्या सही है कि कुछ एम आर नहीं है भाई, देखो कुछ एम आर नहीं है भाई, बिल्कुल सही है। तो आपको सर केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है, तो केवल थर्ड का मतलब कहाँ भाई, ऑप्शन नंबर छः में केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर छः इस क्वेश्चन का विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन क्या बोला है, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कुछ पेड़ फूल हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या कह रहा है कि कुछ पेड़ जो है ना भाई, कुछ पेड़, तो कुछ पेड़ वाला जो सर्किल होगा ये कुछ फूल वाले को काटेगा। क्यों, इसमें बोला है कि कुछ पेड़ जो है फूल हैं और कोई फूल जो है ना वो लाल नहीं है, तो भाई ये वाला आ गया लाल वाला, कह रहा है कि कोई फूल लाल नहीं है, नहीं है बोला है। अभी निष्कर्ष पढ़ो, जब यहाँ पे कुछ का संबंध है और यहाँ पे भाई कोई का संबंध है तो सभी वाले तो बिल्कुल गलत कर दो। यहाँ पर भी देखो सभी है, यहाँ पर भी सभी, तो सभी वाले तो बिल्कुल गलत हो गए। अब कह रहा है कि कुछ पेड़ लाल नहीं है, भाई देखो कुछ पेड़ लाल नहीं है, तो भाई बिल्कुल बात सही है कि कुछ पेड़ जो है लाल नहीं है, तो केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है, तो क्या कहोगे ऑप्शन नंबर छः, छः वाला बिल्कुल सही कि केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सभी बल्ले गेंद है। अब जितने भी बल्ले हैं ना भाई बल्ले, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ सभी बल्ले गेंद है, भाई सभी बल्ले गेंद के अंदर आ जाएंगे इस प्रकार से। और क्या बोला है कि सभी गेंद बैडमिंटन है। भाई ऐसा करो इसको थोड़ा सा सर्किल बना लेते छोटा छोटा, नहीं तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा डायग्राम बन रहा है, ठीक है। ये हो गया भाई बैट्स, सभी बैट्स क्या है भाई गेंद है, तो ये आगे बैल, ये आगे बॉल, इसको लिख लेते हैं बॉल। और सभी गेंद बैडमिंटन है भाई, सभी गेंद किसके अंदर आ गई भाई बैडमिंटन के अंदर, तो इसको लिख लेते हैं बैड। और सभी बैडमिंटन क्या भाई ये आगे विकेट, तो भाई चारों जो आपके जो तीनों जो है आपके सर्किल एक दूसरे के अंदर आ गए भाई, ये क्या बन गया भाई विकेट बन गया। भाई डायग्राम बन के तैयार है भाई, निष्कर्ष पढ़ो आंसर दो। डायग्राम बन के तैयार है, निष्कर्ष बन के तैयार है भाई, आंसर करेंगे। क्या सभी बल्ले विकेट हैं, क्या सभी बल्ले विकेट के अंदर आ रहे हैं, तो आप कहोगे सर बिल्कुल आ रहे हैं भाई, बल्ला आपका ये विकेट आपका ये, बिल्कुल सही है। कुछ बैडमिंटन बल्ले हैं, क्या कुछ बैडमिंटन बल्ले हैं भाई, जहाँ पर सभी का निष्कर्ष होता है वहाँ कुछ का संबंध बिल्कुल बनता है, तो भाई कुछ बैडमिंटन बल्ले हो सकते हैं, बिल्कुल सही। तो निष्कर्ष फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करते हैं, तो ऑप्शन नंबर तीन वाला विकल्प सही है कि निष्कर्ष फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, सभी पेन स्टेशनरी वस्तुएं हैं भाई। क्या बोला है कि सभी जो पेन है ना वो स्टेशनरी वस्तुएं हैं, तो भाई सभी पेन वाला जो मार्कर आ गया भाई स्टेशनरी के अंदर, ठीक है। और कुछ स्टेशनरी जो है वो वस्तुएं हैं, ठीक है। अब सभी मार्कर पेन है भाई, जितने भी मार्कर होंगे भाई सभी मार्कर पेन के अंदर आ रहे हैं, तो भाई इसको बना लो मार्कर। तो सबसे पहले इसी को उठा लो भैया, इसे सबसे पहले इसी को उठा लेते हैं भाई, ये हो गया मार्कर। ये क्या हो गया मेरे दोस्त आपको सर ये हो गया मार्कर। ये पेन क्यों नहीं चल रहा है भाई, चल तो रहा है। सभी मार्कर क्या हो गया भाई, सभी मार्कर पेन है, तो यहाँ से हो गया भाई मार्कर, ये हो जाएगा मार्कर। सभी मार्कर क्या भाई पेन है, तो ये आ गया भाई पेन। और सभी पेन स्टेशनरी है, तो सभी पेन किसके अंदर आ गए भाई, स्टेशनरी के अंदर आ गए, तो ये हो जाएगा भाई स्टेशनरी। और कुछ स्टेशनरी वस्तुएं रबर हैं, तो ये भाई आ गया रबर, तो इसको काट रहा है भाई कुछ का संबंध। भाई ये वाला डायग्राम बनके तैयार होगा इस प्रकार से।
ये वाला डायग्राम बन के तैयार हो गया भाई। अब निष्कर्ष मिलाओ, कह रहा है कि कुछ स्टेशनरी वस्तुएं जो है ना वो रबर नहीं है भाई, जबकि यहाँ पर कुछ का संबंध है। जब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पे कुछ का संबंध है, ये कह रहा है कि कुछ स्टेशनरी वस्तुएं रबर नहीं है, जबकि स्टेशनरी वस्तुएं रबर हैं, तो पहला निष्कर्ष गलत। कुछ मार्कर स्टेशनरी वस्तुएं नहीं है भाई, कुछ मार्कर भाई कुछ मार्कर स्टेशनरी वस्तुएं कह रहे हैं नहीं है, जबकि हैं, ये कह रहे हैं नहीं है, तो भाई ये कैसा हो जाएगा, ये भी गलत। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है और ना ही निष्कर्ष दूसरा अनुसरण करेगा, तो दोनों ही आपके कैसे हैं, गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई पहाड़ रेगिस्तान नहीं है, कोई भी पहाड़ जो है ना भाई पहाड़ कह रहा है रेगिस्तान नहीं है, तो भाई यहाँ से मान लेते हैं पहाड़, यानी कि ये हो गया भाई पहाड़, ठीक है। कोई भी पहाड़ जो रेगिस्तान नहीं है, कुछ रेगिस्तान रेतीले हैं, तो इसको बना लो रेगिस्तान, तो ये कुछ रेगिस्तान कैसे हो गए, रेतीले हो गए, और कुछ रेतीले स्थान पहाड़ नहीं है। भाई देखो डायग्राम कैसे बनेगा, रेतीले स्थान ये हो गए, पहाड़ वाला डायग्राम अलग बन जाएगा, तो ये हो जाएगा पहाड़, ठीक है। कोई पहाड़ रेगिस्तान नहीं है, तो भाई कोई भी पहाड़ जो है ना वो क्या भी रेगिस्तान नहीं है, और कुछ रेगिस्तान रेतीले स्थान है, कुछ रेतीले स्थान पहाड़ी नहीं है, तो यहाँ से भी दोनों का निष्कर्ष कैसे अलग हो जाएगा। अब निष्कर्ष मिलाओ, कुछ रेगिस्तान पहाड़ नहीं है भाई, देखो कुछ रेगिस्तान जो है पहाड़ नहीं है भाई, बिल्कुल बात सही है। कुछ रेतीले स्थान पहाड़ है भाई, ये कह रहे हैं नहीं है, कुछ रेतीले स्थान पहाड़ नहीं है जब हमें कथन में बोला है, और ये कह रहा है कि कुछ रेतीले स्थान पहाड़ है, तो ये कैसा है, गलत है। तो क्या कहोगे, निष्कर्ष पहला ही अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार सही है, केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस में क्या बोला है कि सभी साइकिलें पहिए हैं भाई, जितने भी साइकिल हैं भाई, जितने भी साइकिल हैं ये क्या भाई, सभी साइकिल जो है ना वो पहिए हैं, तो भाई सभी साइकिल जो है ये पहिए के अंदर आ जाएंगे भाई, पहिए के अंदर आ जाएंगे भाई। तो यहाँ पे हिंदी में लिख देता हूँ पहिए। और कुछ साइकिल वाहन है, ये भाई कुछ साइकिल जो हो गई भाई, कुछ साइकिल ये वाहन को काटेंगे भाई, कुछ साइकिल जो है ना ये वाहन को इस प्रकार से काटेंगे, तो ये हो गया भाई वाहन। और कुछ वाहन जो है ना वो टायर नहीं है, तो टायर वाला डायग्राम ये अलग आ जाएगा, टायर वाला अलग आ जाएगा इस प्रकार से, ठीक है भाई। अब निष्कर्ष मिलाओ, क्या कुछ साइकिल टायर, अभी साइकिल और टायर में कुछ का संबंध है ही नहीं, तो गलत हो जाएगा भाई। कुछ पहिए वाहन नहीं है, क्या कुछ पहिए वाहन नहीं है, जबकि कुछ पहिए वाला पार्ट वाहन को काट रहा है, ये कह रहा नहीं है, तो ये भी गलत। तो क्या कहोगे सर, ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण किया, ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण किया। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ से अगर क्वेश्चन का यदि लेवल में देखूँ, और ये सारे क्वेश्चन आपके 2024 के आए हुए क्वेश्चन हैं, बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन आए थे कथन निष्कर्ष से। यदि आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहे तो मैं सीधी सी बात कह दूँ तो, तो आपको कभी भी समझ में नहीं आएगा। यदि आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो फिर कभी नहीं आएगा। मैं सीधी सी बात बोल रहा हूँ आपको, समझना है चीज़ों को तो ध्यान से समझो, कम समझ में आए तो वीडियो को दोबारा देखना।
जब तक समझ में ना आए वीडियो देखते रहो, हंड्रेड परसेंट गारंटी है समझ में आएगा। समझ गए ना भाई? चलिएगा आगे चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, कुछ इंजीनियर डॉक्टर है भाई, कुछ इंजीनियर जो है ना भाई, कुछ इंजीनियर जो है ना वो कैसे हैं, डॉक्टर है, तो ये आ जाएगा डॉक्टर। और सभी डॉक्टर क्या हुई, सभी डॉक्टर वकील है, तो ये आ गए भाई वकील। और कुछ वकील शिक्षक नहीं है, तो इस शिक्षक यानी कि टीचर, ये वाला डायग्राम अलग हो जाएगा भाई। क्या कुछ वकील शिक्षक हैं भाई, क्या कुछ वकील शिक्षक हैं? जब हमसे बोला है कि कुछ वकील शिक्षक नहीं है और ये निष्कर्ष में कुछ वकील शिक्षक के लिए बोला, तो ये गलत हो जाएगा कि नहीं? आपको भी सर बिल्कुल हो जाएगा। कुछ इंजीनियर वकील हैं, हाँ कुछ इंजीनियर वकील वाले को काट रहा है, आपको सर बिल्कुल काट रहा है, तो केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, तो ऑप्शन नंबर दो, केवल निष्कर्ष दूसरा ही अनुसरण कर रहा है, तो यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, बिल्कुल दोस्तों आसान आसान से क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सभी बिल्लियाँ स्तनधारी हैं, मतलब जितनी भी बिल्लियाँ हैं वो क्या भाई सभी स्तनधारी, तो ये होगी कैट, तो सभी बिल्लियाँ क्या स्तनधारी हैं, यानी कि मैमल्स जिसको बोलते हैं। तो भाई ये क्या हो जाएंगी, तो आपको सर ये भाई आ जाएंगी मैमल्स आ जाएंगी। और जितने भी स्तनधारी हैं वो सभी क्या भी जानवर हैं, तो सभी एनिमल्स हैं, तो ये आ जाएंगे इसके अंदर। और सभी जानवर जीवित प्राणी हैं, कैसे भी जीवित प्राणी हैं, तो ये आ जाएंगे इसके अंदर। तो ये आ गए भाई जीवित प्राणी। यहाँ तक की बात समझ में आ गई, ठीक है, चलिएगा। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ। निष्कर्ष कह रहा है कि कुछ बिल्लियाँ जीवित प्राणी हैं, भाई बिल्कुल बात सही है, जब सभी का संबंध है तो वहाँ पर कुछ भी होगा, तो आपको सर ये बिल्कुल सही है। कह रहा है कि सभी जीवित प्राणियाँ बिल्ली, क्या सभी जीवित प्राणी भाई ये क्या है जीवित प्राणी, क्या सभी जीवित प्राणी बिल्ली के अंदर आ रहे हैं? भाई आप कहोगे नहीं, सभी बिल्लियाँ जीवित प्राणी के अंदर आ रही है, लेकिन सभी जीवित प्राणी बिल्ली के अंदर नहीं आ रहे। जब नहीं आ रहे तो ये कैसा हो जाएगा, आपको सर गलत हो जाएगा। तो निष्कर्ष केवल फर्स्ट ही अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का विकल्प बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है कि कुछ रेलगाड़ियां कार हैं, भाई कुछ ट्रेन जो है वो क्या हो गई भाई, कुछ ट्रेन कार हो गई और कुछ कार ट्रक हो गए भाई, कुछ कार जो है ना वो ट्रक हो गई और कुछ ट्रक जहाज हो गए, कुछ ट्रक क्या हो गई प्लेन यानी कि जहाज हो गए। भाई ये वाला डायग्राम बनेगा इस प्रकार से, सभी को एक दूसरे से भी ये ऑडी, ऑडी का साइन यही तो होता है ना, ऑडी कार जो होती है इसका साइन यही होता है, तो भाई वैसे ही आपका इसमें चैन बन जाएगी। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ, क्या कुछ रेलगाड़ियाँ जहाज हैं? भाई ट्रेन देखो और जहाज, भाई बिल्कुल बात सही, देखो ये देखो काट रहा है, ध्यान से देखो, कुछ रेलगाड़ी क्या है ट्रेन यानी कि प्लेन को काट रहा है, बिल्कुल सही है। कुछ जहाज कार नहीं है भाई, ये कह रहा है कुछ जहाज कार नहीं है, जबकि कुछ जहाज कार नहीं है। भाई आप बताओ क्या कुछ जहाज कार नहीं है भाई, क्या कुछ रेलगाड़ियाँ जहाज हैं? भाई देखो कुछ रेलगाड़ियाँ जहाज हैं, रेलगाड़ी कौन थी भाई, गलती कर दी क्या? कुछ रेलगाड़ियाँ कार हैं और कुछ कार ट्रक हैं। अच्छा अच्छा भाई देखो यहाँ से ये ट्रक है ना भाई, बिल्कुल बात सही है। यहाँ से एक चीज़ देखो, ट्रेन वाली कहाँ पे, ये आ गई ट्रेन। इसको मैं हिंदी में लिख लेता हूँ इस प्रकार से, हिंदी में लिख लो तो ज़्यादा सही, क्योंकि अल्फ़ाबेटिकल रैंक, अल्फ़ाबेटिकल जो स्टार्टिंग वर्ड हैं उनके सेम में मिल रहे हैं। तो ये देखो रेलगाड़ी होगी भी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रेल, ये आ गई रेल। कुछ रेलगाड़ियाँ कार हैं तो ये आ गई कार, और कुछ कार ट्रक हैं तो ये आ गई ट्रक, और इसमें से कुछ पार्ट काटेगा जहाज़ का तो ये आ गया जहाज़। अब निष्कर्ष पढ़ो, कह रहा है कि कुछ रेलगाड़ियाँ जहाज़ है। भाई देखो अब आप ये बताओ रेलगाड़ी कहाँ पर है, रेलगाड़ी ये रही, जहाज़ ये रहा, तो भाई रेलगाड़ी जहाज़ को काट ही नहीं रहा तो ये गलत हो जाएगा। कुछ जहाज़ कार नहीं है भाई, देखो जहाज़ कार नहीं है भाई, बताओ यह क्या कुछ जहाज़ कार नहीं है भाई, जहाज़ कार नहीं है, जबकि जहाज़ जो है ना ये कार वाले को काट सकता था। कह रहा कि कुछ जहाज़ जो है ना वो कार नहीं है, तो भाई कैसा हो जाएगा भाई, ये भी गलत हो जाएगा। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है, ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी ड्रम गिटार हैं भाई, क्या बोला है कि सभी ड्रम, जितने भी ड्रम है ना भाई, सभी ड्रम क्या हो जाएंगे भाई, गिटार है, तो ये आ गई गिटार के अंदर। और सभी गिटार क्या भाई, बांसुरी, बांसुरी को क्या बोलते हैं, फ्लूट, तो ये आ गई फ्लूट। और सभी बांसुरी क्या भी सितार है, तो ये आ गया भाई सितार, तो इसको लिख लेते हैं यहाँ पे सितार। डायग्राम बनके तैयार है। क्या कुछ ड्रम सितार हैं भाई, जहाँ पर सभी का निष्कर्ष होता है वहाँ पर कुछ का भी अंतर होता है, बिल्कुल सही है। क्या सभी सितार गिटार हैं, क्या सभी सितार गिटार के अंदर है? नहीं, सभी गिटार सितार हो सकते हैं लेकिन सभी सितार गिटार नहीं। हाँ ये कहता है कि कुछ सितार गिटार है तो ये सही हो जाता, तो सभी सितार गिटार हैं गलत हो जाएगा। तो केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार वाला विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बयालीस। सभी पर्दे बिस्तर है, मतलब जितने भी पर्दे हैं ना भाई, कैसे भी सभी पर्दे बिस्तर हैं। तो भाई यहाँ से बना लेते हैं डायग्राम। तो भाई ये आ गया पर्दा, और जितने भी पर्दे हैं वो सभी पर्दे क्या भी बिस्तर हैं। तो भाई ये वाला डायग्राम बनेगा बिस्तर के अंदर। आगे देखो कुछ बिस्तर कुर्सियाँ, तो बिस्तर वाला पार्ट भाई कुर्सी को काटेगा, आपको जी बिल्कुल काटेगा। और कुछ कुर्सियाँ मेज नहीं, तो भाई मेज नहीं है तो भाई मेज वाला डायग्राम अलग बन जाएगा, मेज वाला जो डायग्राम है वो अलग बन जाएगा। अब भाई बन मिलाओ, निष्कर्ष मिलाते हैं। कुछ कुर्सियाँ मेज है, क्या कुछ कुर्सी मेज को काट रही? जब हमने बोला है कि कुछ कुर्सियाँ मेज नहीं है और ये कह रहा है कि कुछ कुर्सियाँ मेज है, तो ये वाला तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। एक बार नहीं है एक बार है, तो यानी कि गलत। पहला निष्कर्ष कैसा हो गया मेरे शेर, आपको सर गलत हो गया। सेकंड, कुछ कुर्सियों के पर्दे होने की संभावना है। हाँ जी बिल्कुल बात सही है कि कुछ पर्दा जो है भाई ये इसको काट सकता था कि कुछ पर्दे जो कुर्सियों की संभावना है, जब संभावना जहाँ पर भी होती है तो वो आपको हमेशा सही करना है, हमेशा सही करना है, तो बिल्कुल सही है भाई। केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, तो ये केवल निष्कर्ष यानी कि ऑप्शन नंबर दो वाला विकल्प बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी साइकिल पहिए, जितनी भी साइकिल है भाई, ये होगी साइकिल, और सभी साइकिल कैसे हैं भाई, सभी साइकिल पहिए, तो भाई पहिए के अंदर आ गई ये, पहिए के अंदर आ जाएंगे ये। और कुछ पहिए रबर हैं, तो भाई रबर वा के अंदर है तो ये आ गया रबर, कुछ पहिए रबर को काटेगा, कोई रबर प्लास्टिक नहीं तो ये प्लास्टिक आ जाएगी अलग, प्लास्टिक आ जाएगी आपकी अलग। अब भाई निष्कर्ष पढ़ो, निष्कर्ष कह रहा है कि कुछ पहिए साइकिल है, क्या कुछ पहिया साइकिल है? हाँ जी बिल्कुल, जब सभी साइकिल पहिए तो कुछ पहिए साइकिल हो सकती है, बिल्कुल सही है। कुछ पहिए प्लास्टिक, क्या पहिए का भाग प्लास्टिक को काट रहा है? आप कहोगे नहीं काट रहा, जब नहीं काट रहा तो ये गलत हो जाएगा। तो क्या कहोगे, निष्कर्ष केवल फर्स्ट अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर चार वाला विकल्प बिल्कुल सही है, केवल फर्स्ट अनुसरण करता है। क्लियर। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, कोई भूमि जल नहीं है, मतलब कोई भी भूमि जल नहीं है, कोई जलवायु नहीं है, कोई वायु वन नहीं, भाई अलग अलग बना लो। ये हो गया भाई वाटर, ये हो गया भाई फॉरेस्ट यानी कि वन, और ये हो गया भाई एयर यानी कि हवा। तीनों अलग अलग हो गए भाई, तीनों अलग अलग हो जाएंगे भाई। और एक, एक क्या भूमि है, भूमि के लिए भाई एक और बना लो भाई, भूमि आ जाएगी अलग, यानी कि इसको बना देते हैं, यहाँ पे लिख देते हो भूमि कह दो या लैंड बोल सकते हैं, लैंड यानी कि ज़मीन, ये होगी भूमि। चारों अलग अलग, कोई भूमि वन नहीं है भाई, क्या कोई भूमि वन नहीं है, कोई भी भूमि वन नहीं है भाई। ये कह रहा है कि कोई भूमि वन नहीं है, जबकि कोई भूमि हो सकती है तो गलत है। कुछ भाई कुछ का संबंध नहीं तो ये भी गलत है, कुछ का संबंध ही नहीं है तो गलत है। क्या कहोगे सर, ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है ना ही निष्कर्ष सेकंड, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, ना तो निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण कर रहा है ना ही सेकंड। कोई भूमि वन नहीं है भाई, जबकि कोई भूमि वन वाले को काट सकती थी, ये कह रहा है कि नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सभी सरीसृप जो है ना उभयचर है, मतलब जो रेंगने वाले जंतु है ना सरीसृप, सभी सरीसृप, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सरीसृप, सभी सरीसृप जो है ना वो उभयचर हैं, तो ये आ गए उभयचर, ठीक है भाई, उभयचर। और कुछ उभयचर जो है ना वो मेढक हैं, क्योंकि मेढक तो उभयचर ही होता है। और कुछ मेढक कछुए हैं भाई, कुछ मेढक क्या हो गए भाई, कछुए हो गए भाई। ये डायग्राम बन जाएगा मेरे दोस्त, ये वाला डायग्राम आपका बनेगा। अब भाई जैसा जैसा क्वेश्चन में बोला जाए वैसे वैसे निष्कर्ष मिलो। कुछ उभयचर सरीसृप नहीं है ये कह रहा है, जबकि कुछ उभयचर सरीसृप हैं ये कह रहा है नहीं है। भाई आप बताओ, जब सरीसृप, जब सभी सरीसृप उभयचर हैं तो कुछ उभयचर सरीसृप हो सकते हैं, ये कह रहा है नहीं है, तो ये पहला निष्कर्ष गलत है। कुछ कछुए उभयचर हैं भाई, कुछ कछुए उभयचर हैं भाई नहीं, कुछ कछुए मेढक हैं, उभयचर थोड़ी हैं भाई, गलत हो जाएगा। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण कर रहा है ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण कर रहा है। Option number A is the right answer. Option number कौन सा होगा भाई, नंबर एक वाला विकल्प बिल्कुल सही माना जाएगा, यही उस क्वेश्चन का भाई आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। क्लियर। चलिएगा भाई अगले क्वेश्चन पे चलते भाई, क्वेश्चन नंबर छियालीस।
क्वेश्चन नंबर छियालीस पे चलते हैं भाई। चलिएगा अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा क्वेश्चन नंबर छियालीस। पढ़ो क्वेश्चन को ध्यान से, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि कुछ शर्ट सूती हैं, कुछ जो शर्ट है ना भाई, शर्ट यहाँ पे लिख लेता हूँ भाई, कुछ शर्ट कैसी है भाई, सूती हैं, कुछ शर्ट सूती हैं भाई, तो सूती वाला डायग्राम ये बन जाएगा। और सभी सूती जो है ना वो क्या भाई, कपड़े हैं, जितने भी सूती हैं ना भाई वो सभी क्या है, कपड़े हैं। और कुछ कपड़े पतलून नहीं है, तो पतलून का जो डायग्राम बनेगा वो क्या बनेगा भाई, इसको यहाँ पे बना देते हैं अलग, तो ये आ गया भाई पतलून, ये आ गया पतलून। अब भाई निष्कर्ष पढ़ो, क्या कुछ शर्ट पतलून है? जब पतलून अलग बना है तो पतलून का कुछ से क्या संबंध है? तो भाई कुछ शर्ट पतलून नहीं हो सकती है। क्या हो सकती है भाई? आप कहोगे सर नहीं हो सकती तो गलत है। कुछ सूती शर्ट नहीं, जबकि कुछ सूती शर्ट वाले को काट रही है, शर्ट वाले को काट रही है, आप कहोगे जी काट रही है, कह रहे नहीं, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण किया, ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण किया। Option number first is the right answer. Next question, कुछ फ़ोन लैपटॉप हैं, मतलब क्या कह रहा है कि कुछ फ़ोन जो है ना पी, ये भाई क्या है भाई लैपटॉप है, और कुछ लैपटॉप टैबलेट है भाई, तो ये देखो टैबलेट हो गया, और कुछ टैबलेट डेस्कटॉप है, तो भाई ये आ गया डी टी यानी कि डेस्कटॉप, यानी कि भाई आपके क्या कुछ का संबंध हो गया सभी में, सभी में देखो कुछ का संबंध हो रहा है। कह रहा है कि कुछ फ़ोन डेस्कटॉप हैं भाई, क्या कुछ फ़ोन डेस्कटॉप हैं भाई? नहीं है, नहीं है, ये कह रहा कि है, तो भाई ये कैसा हो गया गलत। भाई फ़ोन आपका ये रहा, डेस्कटॉप है, अलग अलग है बिल्कुल। कह रहा है कि सभी टैबलेट पेन फ़ोन है, जब सब में कुछ का संबंध है भाई सभी वाला तो डायग्राम ही नहीं बना, तो ये भी गलत है, तो ये भी गलत है। तो क्या कहोगे, ना तो पहला आंसर किया ना ही second, option number first is the right answer. Next question, question number अड़तालीस, कुछ किताबें कलम है भाई, क्या बोला है कि कुछ किताबें जो है ना भाई, कुछ किताबें जो है वो क्या है, कलम है। तो भाई कुछ किताबों वाला डायग्राम इस प्रकार से कलम वाले को काटेगा, आप कहोगे जी बिल्कुल काटेगा। फिर क्या कह रहे हैं कि सभी कलमें पेंसिल, अब जितनी भी कलम है ना वो कलमें, सभी कलमें कितने क्या है भाई, सभी कलमें पेंसिल हैं, तो ये आगे भी पेंसिलें, और कोई पेंसिल मार्कर नहीं है, तो भाई मार्कर का जो डायग्राम बनेगा वो यहाँ पे बना देता हूँ, अलग बनेगा। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब भाई निष्कर्ष मिलाओ, कुछ किताबें कलमें नहीं है भाई, जबकि कुछ किताबें कलम हैं भाई। देखो किताब वाला जो डायग्राम इसको काट रहा है, किताब वाला डायग्राम कलम को काट रहा है, ये कह रहा है कुछ किताबें कलम नहीं, तो ये गलत हो गया। कोई कलम मार्कर नहीं है भाई, क्या कोई कलम मार्कर नहीं है भाई, कोई कलम मार्कर नहीं है। देखा जाए तो कलम अलग है, मार्कर अलग है, बिल्कुल बात सही कि कोई भी कलम मार्कर नहीं, तो केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर दो, केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, कोई पुल पहाड़ नहीं है, मतलब कोई भी पुल जो है ना वो पहाड़ नहीं है, तो पुल तो अलग हो जाएगा, पहाड़ अलग हो जाएगा, ठीक है। और कुछ पहाड़ स्मारक है, तो ये यहाँ पे पहाड़ है तो ये तो भाई है ही नहीं, और कुछ पहाड़ जो है ना वो क्या भाई स्मारक है, तो ये आ गया स्मारक। और सभी स्मारक जो है ना वो क्या भाई बंदरगाह है, जहाँ पर जहाजी बेड़ा होता है जिसको कहते हैं, तो ये हो गया बंदरगाह। अब भाई निष्कर्ष में लाओ, क्या कुछ बंदरगाह पहाड़ हैं? भाई बिल्कुल बात सही, बंदरगाह पहाड़ को काट रहा है तो ये बिल्कुल सही है। कोई पुल स्मारक नहीं है, क्या कोई भी पुल स्मारक नहीं है? भाई कोई पुल स्मारक नहीं है, भाई गलत हो जाएगा, क्योंकि पुल और स्मारक के बारे में कोई भी कथन में बात नहीं की तो ये गलत है। तो केवल निष्कर्ष फर्स्ट आंसर करता है, ऑप्शन नंबर चार is the right answer. Clear. Next question, आज का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन, और इसके बाद क्लास को करते हैं ओवर। और बाकी के जो 50 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कल हम फिर से करेंगे, जिससे आपकी जो प्रैक्टिस है वो और एकदम अच्छे तरीके से हो जाए, क्योंकि syllogism से एग्जाम में क्वेश्चन आना भाई बहुत ही सिंपल है कि दो, एक से दो क्वेश्चन तो आना ही है हर एक शिफ्ट में। यहाँ से ये समझ लो जो आप पढ़ रहे हो तो बिल्कुल श्योर है, सिक्योर है, यहाँ से नंबर तो मिलना ही तय है। तो इसीलिए इसको अच्छे से सीखो, ठीक है। कम समझ में आया तो वीडियो को दोबारा से देखना भाई, अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 में क्या बोला है कि सभी गणितज्ञ तार्किक विचारक हैं, जितने भी सभी गणितज्ञ तार्किक विचारक, तो भाई ये वाला डायग्राम होगा गणितज्ञ का, तो ये भाई गणितज्ञ है ना, ये गणितज्ञ, तो सभी गणितज्ञ क्या है भाई आपको सर सभी गणितज्ञ जो है ना ये तार्किक विचारक हैं। क्या भाई ये हो गया तार्किक और ये हो गया भाई विचारक, ठीक है, तार्किक विचारक हैं। और कुछ तार्किक विचारक जो है ना ये वैज्ञानिक हैं, ये क्या भाई आपको सर ये तो है वैज्ञानिक, और कुछ वैज्ञानिक जो है ना वो क्या भाई कुछ वैज्ञानिक मूर्ख हैं, तो भाई ये हो गया मूर्ख के लिए डायग्राम। अब भाई निष्कर्ष पढ़ो, अब भाई मेरे दोस्त निष्कर्ष पढ़ो, क्या कह रहा है कि कुछ वैज्ञानिक मूर्ख नहीं है, जबकि बोला कि कुछ वैज्ञानिक मूर्ख है, ये कह रहा नहीं है, तो ये पहला निष्कर्ष गलत है। पहला निष्कर्ष क्या होगा भाई मेरे दोस्त आप कहोगे गलत। कुछ तार्किक विचारक वैज्ञानिक नहीं है, जबकि कुछ तार्किक विचारक वैज्ञानिक वाले को काट रहा है, ये कह रहा है नहीं है, तो ये भी गलत। जबकि तार्किक विचारक वैज्ञानिक वाले को काट रहा है, यानी कि कह सकते हैं कि कुछ तार्किक विचारक वैज्ञानिक हैं, ये कह रहा है नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। तो ना तो निष्कर्ष पहला अनुसरण किया, ना ही निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। तो क्या कहोगे सर, ऑप्शन नंबर एक वाला विकल्प हमारा सही माना जाएगा, ना तो निष्कर्ष फर्स्ट सही है और ना ही निष्कर्ष सेकंड वाला सही है। तो क्या कहोगे सर, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर 50 तक की बात आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अब बाकी के दोस्तों जो आपके शेष 50 क्वेश्चंस रह गए हैं उन्हें हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो भैया आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं। लगभग एक घंटे में हमारे आज के 50 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं syllogism चैप्टर के। और जिस भी भाई बहन को कम समझ में आया तो मेरे दोस्त आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को दोबारा देख लेना, समझ में आ जाएगा। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ लेना। और ठीक है, तो चलिएगा दोस्तों, बाकी की जो भी हमारी क्लास है उस पर हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों का क्लास से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे भाई। और वीडियो के लास्ट में इतना ही कहना चाहूँगा कि यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, बातें समझ में आई हो मेरे दोस्त, तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि ये वीडियो स्पेशली मैं बता रहा हूँ, इस वीडियो को बनाने में मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी है, क्योंकि इसको भाई कटिंग करने में, क्वेश्चन को बनाने में, स्लाइड्स तैयार करने में भाई बहुत समय लगता है। तो ये मेहनत वास्तव में बहुत ज़्यादा पड़ रही है मुझे, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ कंटिन्यू।
तो आप लोगों का भाई दायित्व बनता है, आप लोग प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा भाई। हालांकि दोस्तों मेरा परिवार इतना बड़ा नहीं है, लेकिन आप लोगों का यदि सहयोग रहा तो हम ज़रूर आगे बढ़ेंगे, निश्चित ये हमारी फैमिली ज़रूर आगे तक जाएगी। तो आप दोस्तों सभी लोगों से भाई यही मेरी विनती है कि प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे तो भाई ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि भाई आपके बिना दोस्तों हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो आपके प्यार की और सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। और भाई जितनी भी ज़्यादा हेल्प रहेगी मेरे अकॉर्डिंग तो वो मैं आपके लिए तैयार करता रहूँगा, ठीक है। और जो भी मैं जितना भी आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस साझा करूँगा वो अपने आप में बेस्ट रहेगा, और, और भी हम अपने बेहत-, अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। बस आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट और प्यार देते रहें, ठीक है। तो चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और आप लोगों की रिक्वायरमेंट आ रही है कि सर एनटीपीसी की भी क्लासेस स्टार्ट कर दो, तो आप सभी जानते हो कि अं-, अंकित भाटी सर की, अ, जो एनटीपीसी की बुक है वो भी लॉन्च हो गई हैं। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि आज भाई 10 तारीख है, तो भाई आज आपको सभी को बता दूं कि 10 तारीख को भाई उनका आता है स्पेशल ऑफर बुक पर। जो गरीब बच्चे हैं जो बुक नहीं ले पाते तो केवल 99 रुपीज़ की उनको बुक मिल जाती है। तो भाई उनके लिए ऑफ़र है, चाहे वो SSC GD वाले हों, भाई 99 रुपीज़ का ऑफ़र चल रहा है, आज 10 तारीख है, तो भाई उनका हर मंथ की 10 तारीख को आता है, तो आप जाके उन बुक की परचेज कर सकते हो। भाई काफ़ी अच्छी बुक्स हैं, तो आप लोग ज़रूर परचेज कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। जो भी दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हो।